कि हल चाल है सारे अंदे आई होब बहुत वधिया चल रहे होंगे लखवीर गुड़ अप्टरनों गुर्पीर गुड़ आप्टरनों चलो आज दी क्लास थोड़ी जी डिले होगी और दूसरी क्लास तो एथ्थे आणचे टाइम लग जान दा माड़ा जा ठीक है बचे अंद पहला सवाल है अपनी आज दी क्लास दा दे फोर अपना क्रैश कोर्स दा हैगा ते पहला सवाल हैगा फस्ट इंडियन टू गेट सिलेक्टेड इन इंडियन सिविल सर्विसेज अपने पहले पार्ति ये जेडे के इंडियन सिविल सर्विस दे विच चुने गए सी गे ओना दा नाम की हैगा ए पुछ्छया है ठीक है जी सो निच्चे कर दिन्या में माड़ा जा पंजाबी मीडियम आला देखनी रहा हो ना थोड़ा चोटा कर दने रहे थीक है ठीक है सो पहले आप दूं पुछ्छया है गा कि पहले परसन कॉन सी के पहलें इंडियन कॉन सी जिनना दा सिविल सर्विसज दा पेपर कलیर हो ख़ ठीक है जी तौली अइस्टी्चे Johnson कॉन और थेक arrivé हों फोली हाँ जी तो पहले परसन अपने को ले सी जी सतेंद्र नाथ टैगोर जिन्ना दा ICS यानी के सिविल सर्विस दा पेपर क्लियर सीगा ठीक है जी तो बेटा ये PDF ये दे उत्ते में तो लिख्या नी जाना सो तुसी अंसर नोट कर लो एस दे उत्ते सो अंसर बनुगा अपने पहले सवाल दा ओ बनुगा जी सतेंद्र नाथ टैगोर ठीक है तो ए डॉक्टर स्वारी अपने रभिंद्र नाथ टैगोर जी दे वड़े प्रासी के ठीक है हुण माड़ा जा देख लेए इंडियन सिविल सर्विस दे पेपर दे बारे आईसीएस दा एक्जाम अपने पारत दे विच्छ जिस बंदे ने इंट्रोड्यूस किता सीगा जिस मतलब लॉड ने किता सीगा उन्ना दा नाम सीगा लॉड कॉर्ण वैलिस सो लॉड कॉर्ण वैलिस नू पादर आप सिविल सर्विस भी क्या जान्दा है अपने देश दे विच्छ लेकिन एस्टे दे नाल नाल एन्ना ने पर्मानेंट सेटल्मेंट सिस्टम भी दिता सीगा ने तो पर्मानेंट सेटल्मेंट सिस्टम की सीगा कि जदो किसान्ना तो लगान वसूल करना हुंदा सीगा ता एन्ना ने उस्टम नू पूरा फिक्स किता होया सीगा कि मतलब आपा 15% V% या 25% लेना ही लेना है चाहे खेती वदिया होई होवे, चाहे माडी होई होवे, सानुता साड़े लगान तो मतलब है पर्मानेंट सेटलमेंट इन्ना ने कर दिता सी गा, जमीनदारी सिस्टम दे अंदर ही ठीक है, तो एक काम किता सी जी लॉड कॉर्न वैलिस ने ठीक है जी, ते पेपर भी एन्ना ने ही शुडू कराई सी अपने देश देविचे कॉर्न वैलिस में, ठीक है यह याद रखन दा तुसी छोटा जा फंडा लगा सकते हो, ठीक है, मैं फंडा कहूंगी और ट्रिक भी नहीं कहूंगी क्योंकि यह तरीक की हुंदे जी के नूँ याद रखन दे बस, ठीक है, कॉर्न वैलिस देविचे के शब्द लैलो कॉर्न, कॉर्न दा मतलब की हुंदा है जनाब मक्की, ते मक्की आपा कहो जी खानने या पक्की, यह बेबी कॉर्न खान दा रिवाज दा अंगरेज जादा हैगा मतलब बारली कांट्रीज, ता जादा हैगा, अपने देश दा पक्की होई, पूरी याठी है, छली खाई सीगा कि किन्ना ने इसनों शुरू किता सीगा दूज्जा अपना सवाल की आईसी एस जड़ा हैगा की ने मतलब खलीर कर लिया सीगा सब्तों पहली वार पहला इंडियन कौन सीगे कौर्न वैले साब ने पर्मानेंट सेटलमेंट दिता सीया तीजा सवाल हलकी जी ट्रेक लगानी है बस नाल दी नालत और डांसर क्लियर ठीक है जी सो एस तरीके दिनाल बन गया जी अपना सल्यूशन नेक्स्ट अगले सवाल नों आप देख देया कि अगला सवाल अपना की है हाँ जी सो अगला सवाल अपने को ले फर्स्ट सेंसस ओप इंडिया वास कंड़क्टर डूरिंग दा टाइम ओफ विच वाइसराइब केड़े वाइसराइब समय देविच पहला सेंसस अपने पारत देविच कंड़क्टर हो गया सी का ठीक है जी सो सवाल हैगा पारत दी पहली जड़ी जन गणना सी गी ओ किस बंदे दे टाइम दे उते होई सी ठीक है जी, सो A नूं आपका याद करना है, A आपका पढ़ना है, क्यार अंसर बनूगा जी, Lord Mayo, की बनूगा अंसर? Lord Mayo, ठीक है, तब B option अपना अंसर बनूगा, आपका solution देविचे लिख लेने या, सो B option, Lord Mayo. अपने देश देविचे जनगना करन दी माननेता प्राप्त है गिये, कि इस बंदे ने पहली वारी कित्ती सी? So, first time इनना ने कदो जनगना किती सी, 1872 दे विच, 1831 चे इनना ने पूरा डेटा तेयार कित्ता ते 72 तके जनगना कर चुक्के सी, लेकिन ए जनगना अपने पारत दे बंगाल शेतर तक सीमित रह गई सी, जीदे करके असली पुरे इंडिया दी जड़ी जनगना है गी है, ओ 1881 दे विच्छ हुंदी है लेकिन आपनु न कई वारी ए पुच्छया जानदा है कि भी पहली वार सेंसस ही कदो होया सी तुसी बस एई दस दो फेर ता अंसर आओगा अपना 1872 जे थो नू ए पुच्छया जावे कि पूरे इंडिया दी जन गणना पहली वार फिर उस्तो बाद चल दे चल दे आपा 2011 तक दी जन गणना अपने कोड़े है हुन लेटेस्ट जन गणना जेड़ी अपने कोड़े है ओ 2011 दी है क्योंकि आपनु पता है कि दस सालना बाद यानि कि 2021 दे विच्छ होनी चाही दी सी लेकिन कोरोना करके नहीं हो सकी हुन ओ जेड़ा 2021 वाला होना सी जन गणना होनो होड ले हो गया ते अगले साली आपनो अपनी जन गणना मिलूगी ठीक है जी सो दस सालना दा सिस्टम होनदा है जन गणना करनदा सो हमेशा याद रखना रलोड मायो है एनना न करवाई सी ऐसे लए इनना नो फादर आफ सेंसस वी क्या जानदा है ठीक है जी सेंसस करोन दे फादर साब जड़े है गया है ओ कौन कहे जाते है अपने को ले लोड मायो ठीक है जी है क्योंकि कई वारी न जी करनल दे कोईशन तो देखो लोडी देगीत की में गांदे लोग की दे माई लोडी जीवे तरी जोडी ठीक है जी होन एदर भी तुसी माई लिख लो ठीक है ए बंदा केंदा की दे माई पॉपुलेशन डेटा की जेड़ा पॉपुलेशन डेटा तुसी दोंगे उससे दे उत्यदार इठोगी मेरी जनगनना माई दा बस की बनाना है माई ठीक है इस तरीके नाल याद कर लिए हो सो यह याद करन दा जस्टिक अपने को ले वे हैगा ठीक है दो तिन नवरी रिवा तीसरा सवाल है किसने कहा सी स्वराज is my birthright and I will have it स्वराज मेरा जनम सिद्ध अधिकार है अते मेरे कोड होवेगा आज नहीं तकल मैंनू स्वराज हासिल जरूर होएगा तुसी सारे ही इस सवाल का जवाब दे सकने हो बचपन तो पढ़ दे आ रहे हो यारे कोई नवा सवा आटावड अंसर दो किन्ना ने कहा सी स्वराज मेरा जनम सिद्ध दिका आ रहे ते मैं इसनूं हासिल करके रहूंगा यह मिलके रहूंगा हांजी ओप्शन तो अड़े सामने है गया है सुभास चंद्र बोस बाल गंगा धर तिलक औरो बिंदो भोश मुत्ती लाल नैरू इन्ना चो किन्ना ने क्या सीगा अंसर आया अपने को ले लक्वीर कौर ए ओप्शन सुभास चंद्र बोस होर किसे दा कोई अंसर देखो स्वराज सुभास चंद्र बोस सीधा नारा है तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें अजाती दोंगा ठीक है जी बाल गंगा धर तिलक दीने क्या सीगा कि स्वराज मेरा जणम सिद्ध दिकार है ठीक है जी तो एदा अंसर की बनूगा जी बी ओप्शन लिख लिए तुसी सल्यूशन चे आपा लेख लान ने आज थे अपना थर्ड गंगा धर तिलक जी ने क्या सी स्वराज मेरा जणम से ददिका आ रहा है ते मैंनू हसल करके रहूँगा ये मैंनू मिलके रहूँगा ठीक है हुण जनाब बाल गंगा धर तिलक जी जीड़े है आपा सारे जान दे एनना नू कि एनना ने अंग्रेज्जा ने खिलाफ लडन वास्ते अपनी गतिविदियां थोड़ी जी डिफरेंस बना रखियां सी ठीक है जी सो एनना दी जीड़ी गतिविदियां सी उनना देता है ते न थोड़े जे पढ़काउं जीड़े जित्थे ता इंडिया नैशनल कॉंग्रेस की कर दी सीगी मतलब बहुती विनम्रता देनाल डिसकेशन कर दी सी ब्रिटिश गवर्मेंट देनाल ओथे ए जेड़े है गया है लोगकानू पढ़काउं लेक्चर दे दे के जेड़े है शामिल कर दे सी अजादी दे स वास्ते सई बैठता है स्वराज अपने इंडिया नों मिलना चाहिता है सो एह हो जा नहीं है जी कि गांधी जी दे आन्तों बादी इंडिपेंडनस दी लहर शुरू होई है इंडिपेंडनस अजादी हासिल करन वास्ते अपना सब्तों पहला जड़ा शब्द सी ओसी का सब्सक्राइब ने पूर्ण स्वराज दी डिमांड रखी सी ठीक है ओस तो बाद आपड़ों अजाद्दी में लगी सी ठीक है जी सो एस तरीके दिनाल बाल गंगा धरतिलक साफदा है फेमस नारा सीगा डायलोग सीगा बौवदी अंसर हैगा चलो फिर चल दें अगले सव इंडियन नैशनल कॉंग्रेस दे केडे परसन कदे भी प्रेजीडेंट दी कुर्सी ते नहीं बैठ सके इना चो मातमा गांधी बाल गंगा धरतिलक गोपाल कृष्ण गोखले या सुभास चंदर बौस कदे भी प्रेजीडेंट नहीं बने सोचो बेटा पार्टिसिपेट करो देखो की अंसर बनाओंगे तुसी इस सवाल दा चलो अगर बेटा आप महातमा गांधी जी बारे डिसकस करिये ता महातमा गांधी जी एक वार सेशन दे विचाए सीगे लास्ट वाले दिखनी रहे अच्छा थोड़ा जा एलू पेज नू थोड़ा चोटा होर कर लेंने आपपा उन शैद में भी दिख गें होन के हैंने देखो उन दिख रहे हैं सारे नू ठीके लास्ट दे विच बेटा गोपाल करिश्न गोख लेते सुभाश चंदर बहुस है सो इनना विचो किनना ने इंडियन नैशनल कॉंग्रेस दा प्रदान कदे भी नहीं बने सीगे आज तक अंसर की है अपने कोडे बाल गंगा धर्तिलक लक्वीर बिलको सही अंसर दस्ते है जी तुसी बाल गंगा धर्तिलक रीजन है कि अगर आप गांधी जी दी गल करिये ता गांधी जी एक वार तप्रदान बने सीगे बैल गाउन दा सेशन होया सी 1924 ओदो बने सीगे ठीक है बाल गंगा धर्तिलक साब नू बना अना चांदे सीगे लेकिन बनाया नहीं हो आप पा रीजन समझ देया ठीक है गो अजाद हिंद पॉज नू बहुत चंगे तरीके ना लुणना ने चलाया कंटीनू किता ठीक है जी सो डिसकस कर देया इस सवाल नू कि जिन्ना ने कदे भी आज तक सेशन नहीं अटेंड किता सीगा अगेन भी ऑप्शन अपने बाल गंगा धर्तिलक वैसे अगर ओस टैम हल साथ ना बदल दे ता बाल गंगा धर्तिलक साब जड़े हैं पार्टिसिपेट कर सकते सी होन की हलात है वो डिसकस करते हैं बेटा उन्नी सो साथ दे विच न अपना सेशन होना सी गा यानि के मीटिंग होनी सी की इंडियन नैशनल कॉंगरेस थी ठीक है होने एस मीटिंग द तिलक साब साड़े की बना ना प्रेजिडेंट बना इंडियन नैशनल कॉंगरेस थी एस करके सार्या ने सोच्या की उन्नी सो साथ दा जेड़ा सेशन है ना ओना चाहिदा नागपुर दे विच एदा रीजन की है क्योंकि बेटा जी में आप पढ़ दे अंडियन पॉलिट परोहित पंजाब दे गवर्नर है गया है ता एप पंजाब दे रैन वाले नहीं होने चाहिए थोड़ा जा रूल चलता है ठीक है जी ताकि पक्ष पातना होवे एक कुछ रीजन्स होंदे है सो बनवारी लाल परोहित जी मध्य परतेश तो है जड़े आप अपने पंजाब जसता एक रूल सीगा कि जित्थे सेशन होएगा ओथोदा परसन जेड़ा है ओथोदा रैन वाला निवासी या जनम लेया होया नहीं होना चाहिए था होने इससे लही सारे चांदे सीगे कि नागपुर्च सेशन होगे क्योंकि अगर नागपुर्च सेशन होएगा ता बाल गंगा धर तिलक साब नू आपपा जेड़ा हैगा अध्यक्ष बना मगे क्योंकि बाल गंगा धर तिलक साब बंबे दे सीगे औरना जमान्या चो लेकिन इंडियन नैशनल कॉंग्रेस दे विचे बड़े बुजुर्ग पुराणे लोग की बैठे सीगे कि अगर बाल गंगा धर तिलक अध्यक्ष बढगे ता एनना ने अपने आप दी ही चलानी है एनना ने अजादी हासिल करन दा तरीका जिड़ा हैगा ना ओर होरी रखन हैगा एनना ने मतलब रेवल्यूशन आइडियास देने हैं लोग कानों क्रांती कारी विचार देने हैं ठीक है जड़के जड़े मॉडरेट सीगे जिनना आप नरम दल वाले कैनने हैं नरम दल वाले कैंदे सीगे कि नहीं जी सैशन है हो जी जगा रखिए जिते बाल गंग अधर तिलक अध्यक्ष बनी ही सके ठीक है जी एस अध्यक्षता दे आप राश बिहारी भोष नू बलाया सीगा जड़े के बंगाल तो आए सीगे लेकिन अपने स्टेट दा बंदा जड़ा है नहीं बैठ सकता सी बाल गंगा धर तिलक साब किते ना किते सेशन अध्यक्ता बंगे सीगे गरम दल वाले तो नरम दल वाले आंदे विच्च जड़े नर्म तरीके देनाल करदे सी जी में के अपने गुपाल कृष्ण गोखले होगे फिरोजशा मैता होगे एहोजे लोग सीगे ड़ डवी सी बैनर जी होगे ठीक है जदके एद्दर लेवा गरम आणे पास से तो आपने पता है अपनी तिकडी बड़ी फेमस है लाल बाल ते पाल ठिक है लाल तो लाला लाजपतर आए जी बाल तो बाल गंगा दर तिलक जी ते पाल तो कौन बनांगे अपने कोड़े बिपन चंदरपार Almighty जी वेफ इमाद्य क Kenos तरीक्य नाल पारधी अजाधी हासिल कर रहे सी गे, करांती कारी ना्यविच अच्छ बार्ट जीदे करके पुलिस इना नो रोजी विचारया नो चापके कदे कि दर ले जान दी कदे कि दर ले जान दी ता जेलना दे विचे बड़ा को मदे रहन दे सीगे ठीक है जी सो खेर इस तरीके दे नाल आपा डिसकेशन किता इस टॉपिक दा तेक छोटा जा पॉइंट जरूर इस फोर्थ क्वेशन दे विच लिख लिए हो कि महात्मा गांधी महात्मा गांधी ने केवल एक को ही सेशन प्रसाइड किता है उनली वन सेशन यानि के एक सेशन दे वो ध्यक्ष बणे सीगे ते वो सेशन सीगा अपने को ले बैल गांदा सेशन उननी सो चोवी ठीक है ए लाइन जरूर लिख लियो क्योंकि कई वार हैंवे एहो जे सवाल आनते हैं जदो कोई बंदा एक कवारी काम करदा है ना सो महत्मा गांदी जी ने केवल एक बारी सेशन नो प्रसाइड किता सीगा तब एल गांदा सेशन सीगा उननी सो चोवी देच ठीक है जी समझ आया थो तक चलो कि अगला सवाल की अपने को लगे नालंदा युणिवर्सटी नालंदा युणिवर्स्टी मटीक Ng करनवाले रिवाइव करनवाले रिवाइव यदी चीज तबाह हो चुकिया ना उन्हों दुबारा ठीक करना ठीक है जी सो दुबारा ठीक करना ले कौन बंदे सी गे उन्हादा नाम पुच्छा गया है ठीक है जी सो कोशिश करो बेटा इस सवाल दा जवाब तुसी दे सको ट्राइब करो चाश्रीटा बैट जो है ठीक लास्राइब की सो लखवीर को और अंसर भी तरंपाला सही है सही है बेटा अंसर आएगा एदा धरंपाला बिलकुल सही हैगा जी पाला वंच्छ दे धरंपाला ने जड़की कित्ता सी गा एस उनिवर्सिटी नू ठीक करवाया सी सो डिसकेशन क आपा नालंदा बारे जड़े भी इंपोर्टन पॉइंट्स है गया है उन्ना नू आपा लेके आन्नेया सामनें नालंदा युनिवर्सिटी पहला सवाल कोशिश करियो तुसी पाटिसिपेट करो अंसर दो मैंनू सारे जणे नालंदा युनिवर्सिटी कित्थे है जनाब बिहार दे विच ठीक है जी सो नालंदा युनिवर्सिटी कित्थे है बिहार दे विच नालंदा युनिवर्सिटी बौध तरम दी सिक्षा दिन्दी है शुरू तो ही दिन्दी है जो तो बुध तरम अपने दुनिया चे चाल रहा सीगा ता ओधो दी सिक्षा जेडी हैगी आपँनों किथो मिल दिया है नालंदा युनिवर्स्टी तो ठीक है जैंगा नालंदा युनिवर्स्टी नो बनाया की ने सीगा सो बना ओनवाले दा नाम वीद्र दा नाम फिक है औप बिल्टर दा नाम तो ये ना समझ लियो कि केड़ा contractor सी ठीक है केड़े मिस्तरी सी ठीक है सो बिल्डर दा नाम हमेशा राजे दे नाम दे according हुन दा है कि राजे ने बनवाई है ठीक है तो ओदा ही नाम चलता है गा सब्सक्राइब कराया सी कुतुबदीन आइबक ने कुतुबदीन आइबक जिस बंदे ने गुलाम वंच दी स्थापना कित्ती सी अपने इंडिया दे वेच्च कुतूब दीन एबग गुलाम वंश दे संस्थापक सीगे पाउंडर सीगे कुतूब दीन एबग जदो कुतूब दीन एबग ने नालंदा युनिवर्सिटी वास्ते सुने आता उन्ना ने अपने जेनरल नू ओना दा जेडा जेनरल स सिगा कुटूबदीन वक्तियार नाम सिगा उनुपे जया कि एड़ी वड़ी उनिवर्स्टी जिते लोग की घ्यान हासिल करते है गया है जा उत्थे जाके कुरान शरीफ रख के आओ ते जे ओ पुरान शरीफ रखन तो मना कर दे है तो उस उनिवर्स्टी नो जला के राख कर तेना आही काम में जड़ा है उक्ते होया सी उन्नाने कुरान रखन तो मना कर देटा सी जिस्तो बाद की होया ना लंदा यूनिवर्सिटी नो डिष्ट्रोई प्रूइं सिका है जो इन्फोर्मेशन नोट कर लिओ बेटा इस हारे पॉयंट्स नालंदा युनिवर्स्टी दे रिगार्डिंग विहार दे विच्च है कुमार गुप्त वन जड़े के गुप्ता वंच दे विच्च सीगे राजा इन्ना ने बनवाई सी खत्म करण वाले दा नाम सी गा कुत्त अगला सवाल की है अगला अगला सवाल है who took away the peacock throne and Kohinoor diamond from Mughal Mughalा तो peacock throne यानि के जेड़ा तक्ते तौस सीगा ते Kohinoor हीरा सीगा ओनु कौन लेके गया सी ठीक है जी ता अंसर सही है बिल्कुल नादर्शा ठीक है जी नादर्शा लेके गया सीगा सो देखिए दे बारे आपा तक्ते तौस बारे ते Kohinoor बारे गल करिये देखो Kohinoor दा discussion आपा अपनी पहला दी क्लास दे विच भी किता होया है क्योंकि Kohinoor अपना दुनिया दा सब तो वड़ा हीरा है गा largest हीरा है ठीक है तक Kohinoor जेड़ा है करनाट का दी गोल कुंडा माइंस दे विच भी जो निकले आ सीगा ए डिसकर्शन आपा कर चुके है अपनी पिछली क्लास दे विच ठीक है लेकिन शा जहान ने बनवाया सीगा तक्ते तौस विचारे ने आप दे बैठन वास्ते बनाया सीगा टक्ते तौस यानि के कहो जा Royal Thron उने बनवाया सी जेड़ा की पीकोक शेप दे विच सीगा फ्रौन उंदी है राजगत्धी ठीक है जी ता राजगत्धी जेड़ा है पीकोकदे शेप दे विचे ने बनदे है सी तूसी नेट ते फोटो देखी शालम जेडा सीगा ओ आखरी बंदा सी जेडा बिचारा बैठ पाया क्योंकि शालम दे समय देविच नादर शाने अटैक कर दिता सीगा तो इन्हों लिख लियो कि शा जहान ने इन्हों बनवाया सी खेक है आते हैं हुण तकते तौसनु ते पीकोक तौननो खोल में अठाके लाएके आ सी जी नादर शा उठाके लाएका आसीगा त्योंकि नादर शाया दा अटैक होया सी सो question दा अंसर की बन गया जी अपना नादर शाँ ठीक है जी सो कोहिनूर तखते तॉस तखते तॉस नो आपके ने पीकोग थ्रोन शा जहां ने नुगणवाया सी गाँ शा अल्म दे समेध विच नादर्शा ने अटाक किता शी गाँ शा अल्म तो बाद इस पीकोग थ्रोन ते बिचारा कोई मुगल बैठी नी पाया सो मुगला तो यह चक के ले गया ठीक है जी सो याद रखना बिटाई पॉइंट चल दें अगले सवाल ते देखी अगला सवाल की कहन दैप पनू अगला सवाल है बीबी का मकबरा और मॉन्यूमेंट बिल्ट बाई बीबी का मकबरा की ने बनवाया सी गा खांजी सोचो की अंसर बनूगा एदा औरंग जेब ने ठीक है औरंग जेब ने बीबी का मकबरा और मॉन्यूमा आया सी अंसर की बनूगा जी बी ऑप्शन ठीक है देखी आप मैंनू सात्मा सवाल बी ऑप्शन बीबी का मकबरा औरंगा बाद दे विच ए खासियत की ये बिटा बीबी का मकबरा बिल्कुल ताज महल दे डिजाइन दे वर्गा बनाया गया सो बीबी का मकबरा जेडा है बीबी की हुनदी है वाइप वाइफ तो थीक है थी तापड़ी बीवी वास्ते ने बीबी का मकबरा बनवाया सी गा औरंगाबाद खैर औरंगाबाद दा नवा नाम इस टेम बदल दिखता गया है शंबाजी छत्रपती शंबाजी नगर बना चुक्क या हैगा ठीक है जी और अंगा बाद दे विच बीबी का मकबरा बनाया गया सी गा ते ए उसने अपनी वाइफ बास्ते बनाया सी जी दा नाम सी गा उधी बीवी दा नाम सी गा दिलरास बन्नू देखो वैसे ता इते हास दे विच जेडे राजे महराजे हुंदे उन्ना दे बीवी आनू पढ़ना जरूरी नी हुंदा लेकिन जिन्ना ने कोई काम किता होवे या जिन्ना दे करके कुछ बनेया होवे ता उमाड़ा जा अपनू याद रखना पै जान्दा है ठीक है तो जेन्ना भी मेडीवल हिस्ट्री हुंदा है ते एंशेंट हिस्ट्री हुंदा है बिटा जादा तर सवाल ना आर्ट एंड कल्चर तो आन्दे है कुछ भी तुसी बना रख्या है कोई भी तुसी किताब लिखी है तो एन्ना दे ज़ादा फोकस करो तुसी का रेबैट के की ने लिखी है ठीक है जी चल चल देया फिर अगले सवाल ते अगला सवाल देखी अपना की है हाँ जी अगला सवाल है विच वन आफ दी फॉलोंग एक्सरसाइज दी मोस्ट प्रफाउंड प्रफाउंड इंफ्लेंस इन फ्रेमिंग दा इंडियन यानि के हेट लिख्यां विचो किस ने पार्ती समीदान नू बनाओन विच सब तो डूंगा प्रबाव पाया किस चीज नू देखके आप अपने पार्ती समीदान नू सब तो वद बनाया है या फिर तुसी ये कह सकते हो सिद्धा सवाल पुछिया जावे ता पार्ती ये समीदान दे विच्चों सब तो वद आपक कितों कॉपी मारे आप ब्रिटिश तो नहीं ब्रिटिशर्स ने दित्ता सीगा एक्ट गवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट उन्नी सो पैंटी सी ओप्शन क्योंकि बेटा एज एड़ा गवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट उन्नी सो पैंटी है एज तो आप आपना सत्तर प्रतीशत समीदान जेड़ा हैगा ओभो बनाया है बाकी दा दस प्रतीशत अलग अलग दस देशां तो आपका कॉपी किता हैगा लेकिना दस सत्तर प्रतीशत आपका इस से तो बनाया हैगा ठीक है जी इदा अंसर बनेगा जी C ओप्षन कोई गाल नी सल्यूशन चे लिखनेया डिसकर्शन करनेया एदे उत्ते आपका एट दा अंसर बनेगा जी C ओप्षन क्योंकि पारत सरकार एक्ट उन्नी सो पैंती यह अंग्रेज्जा ने जदो आपणू बना के दित्ता सी गा ता एस च सी बिटा जेड़े अपने देश दे अदार बन सकते सी सो आपनों बहुत वधिया भी लग्या सी गए एक्ट जीदे करके इस एक्ट दे विच्चों आपका अपना सत्तर प्रतीशत समीदान कॉपी किता है ठीक है एसे लई उनीस को पैंट सी एक्ट नू बूँप्रिंट ऑफ कॉंस्टिटिउचन भी क्या जानता है ब्लूप्रिंट के लो तुसी कार्बन कॉपी के लो तुसी ठीक है एक क्या जानता है पूरा पूरा ता नहीं आपान दाता सतर का परसेंट जड़ा है अपा बना के जाते हैं अगला सवाल अपने को ले विच ओप दी फॉलोइंग एक्स इंट्रोडूस्ट कम्यूनल इलेक्टोरेट इन इंडिया हेट लिख्या कारवाईया विचो किसने पारत विच फर्पू वोट्टा दी शुरुवात किती सेपरेट इलेक्टोरेट की हुंदा हैगा एनू पहलना समझ देया ताकि आपनू इस सवाल दा जवाब मिलजे वैसे इस सवाल दा जवाब होगा इंडियान काउंसिल एक्ट उन्नी सो नौ ठीक है प्षेड़ हैं इंडियान काउंसिल एक्ट एपी सी एस डोहजार अठेवाब पुछा महां हैं इंडियान कांसिल एक्ट उन्नी सो नौ ठीकेर फेपर समिक सिंपल सवाल पुछा सी गहा पुछा आप एनू केहा जनधा है UghuleArres मेंस, मिंट़, प्रिफोर्म्स . ग्यां के नियुए डी याँ अपने इंडिया दे वेचे सब्टो पहला राश्टरपति दा नाम ही लिख्या जाऊगा, उस से तरीके ना जी दी पुजीशन वड़ी है ओदा नाम अग्गे लिख्या जाओगा ते दूसरे दा पिछे सब तो वड़ी पुजीशन केडी हुंदी सी मौरले साब जेडे सी गे ओस नाम सेक्रेटरी सी गे पारत सरकार ते मतलब ब्रिटेन देवेचे जिनने वी कैबिनेट मंतरी सी ओना कैबिनेट मंतरी आनू अलग-अलग देश सोपे गए सी गे ता अपने पारत नू पांच सालना वास्ते जड़ा सोप्या सी गा ओस टैम सेक्रेटरी ओफ स्टेट दा दर्जा मिले आ सी गा जी मौरले साब नू मौरले साब कौन सी गे सेक्रेटरी ओफ स्टेट ठीक है तब सब तो वड़ी पुजीशन था एही सी एनना तो छोटी पुजीशन सी गी मिंटो दी मिंटो कौन हो सी गा उस टाइम दा वाइस राय ठीक है सो इनना दोना ने मिलके ही जेडा है सारी कारवाई किती है इनना दोना ने मिलके ही जेडा हैगा की करना हैगा हुण एक एक अक्ट बनाना है ठीक है लेकिन जेडा अपना मौरले होगा सेक्रेटरी होगा सेक्रेटरी ता कैबिनेट मंत्री होगा ता एस बंदेदा जेडा ओ पारत दे वदिया राजिया दे नाम लिखे जाने हैं अच्छे शहरां दे नाम बॉंबे कलकत्ता आपा मतलब बाइडिफॉल्ट टिक करनते मतलब चले जाने लेकिन एक्चुली दे विच्टा यारे कैबिनेट मंतरी यह तहीं ने ता मीटिंग अटेंड करनी या डेली कैबि कि इंडिया दे विच बैठा रहूगा फ्लाइट फड़ूगा मीटिंग अटेंड करके वापस फ्लाइट फड़के इंडिया आजूगा ते अगले दिन फेर होई मगज मारी तक होड़ा ही हो जोगा उसे साब नाल पांचे साल ना जहान है रोज आन जान थोडी ना करूग इस बंदे दा कैबिनेट मंतरी दा जिडा मतलब ओफिस होगा ना पुत्तर ओ लंडन चेही होगा ठीक है जी वाइस राइदी कुरसी इंडिया जह होगी ता एदा ओफिस ता रहूगा इंडिया देगे तो यह छोटा जा डिफ्रेंस माडा जा तुसी याद रखी ठीक है न सेपरेट इलक्टोरेट कीं होगा थे की नहीं दिक्ता जी होगे फिक यह घिया ज 94 कि फूम करूह और इंडिया फीडीं ने मतलब खितते हैं ख्याल पत् で सब्यका ऑठिस इंडा मतलब खितें बंध और मतलब है कि टकर एह होजा एडिज़र् investments Annika होडेगा ठीक है मैं बहुत सिंपल एक्जामपल नाल थो नो समझा नहीं है मानलो जी आ एरिया है ता एस एरिया दे विच कुछ लोकी वी रैन दे होंगे कोई अबादी होगी ता मतलब इस एरिया दे विच जिन्नी वी पॉपुलेशन है अगर ओहो वोट पा सकती है ता एस एरिया नो आपका की कवांगे इलेक्टोरेट बोलागे फोर एक्जामपल अपनी क्लास है क्लास दे विच आपका किसे एक बच्चे नो मोनीटर लगाना है ता दो तिन बच्चे कहनदे कि अईसी मोनीटर बनान दे अपने आपनो योग समझते हैं ता अपका की करावांगे, इलेक्शन करावांगे और जदो आपका इलेक्शन करावांगे ता वोट कौन पाऊगा आप पास आ रही था पावांगे एक किसे बाहर आली क्लास दे बंदे नू थोड़ी ना बुला मांगे क्योंकि अपनी क्लास दा अपनू की करना हैगा चुनाव करना है ठीक है जी तो सेपरेट इल्ड़ीट मुसलिम नु लू मिलनगे एदा मतलब की हैगा कि ओ वाला एरिया ही मुसलिम लीग वास्ते वोट पाएगा जिनना दे विच मुसलिम मैजोरटी चे है ठीक है बंगाल पंजाब ए banc थे मुसलिम मैजोरटी दे विच है एस दे करके की हैगा सिरफ परदान हों दे सब्सक्राइब खोश्यली अपने अंग्रेजाने व्र सब्सक्राइब खेंगेचर मोआ जब्म पर और याद रखना है। ठीक है हिस्ट्री देवे चैहोजे सवाल आपनों आंदे यांदे है गया है स्पेशली अपने पटवारी वर के पेपरां चल देए फिर अगले सवाल ते अगला सवाल अपने को ले हां जी सो दस्मा सवाल देखो की अपने को ले टू इंडिपेंडेंट स्टेट्स इंडिया एंड पाकिस्तान वर क्रियेटेड दो अजाद राज बने सी के पारत ते पाकिस्तान द्वारा बनाए गई इसी गे हुझ तुसी दसना ए है कि केड़े कानून दे राही या केड़े प्लैन दे राही बने सी चार ओप्शन है बेटा शिमला कॉंफरेंस, क्रिप्स प्रपोजल, कैबिनेट मिशन प्लैन, ते इंडियन इंडिपेंडेंडेंस एक्ट, ठीक है, तो ए दसमें सवाल दा अंसर तुसी देना हैगा, ठीक है, क्योंकि ए सवाल है हो जा सवाल नहीं है, जिड़ा मेरे कराण दे मतलब योग भी हैगा, तो अनुसारे अनुए आंदा होगा, ठीक है जी, कोई छोटा बच्चा भी होगा न, चोथी कलास दा, ओ भी दस दूगा कि इंडिया ते पाकिस्तान, केड़े एक्ट दे दोरान बने सीके, ठीक है, लखवीर दा अंसर आया, वेरी गुड बिटा, ड ठीक है, इंडियान इंडिपेंडनेंस एक्ट, 1947, अरे, एसे एक्ट दे विच्ता जद्धी मिलूगी, इस दे चेता अपना दो देश मननगे, इंडिया ते पाकिस्तान, बिलकुल सही अंसर सीगा, ठीक है, जी, सो दसमे सवाल दा अंसर की बढ़े, अपने को ले, D, 1947 देविच आया सीगे अपने को ले इंडियन इंडिमेंडनेंस एक्ट ठीक है एक बारी बाक्की ऑप्शन भी देख लीए केड़े-केड़े साल चे आया सीगे ठीक है अगर आप गाले करिये शिमला कॉन्फरेंस दीता बेटा ये 1944 चे आया सीगी लिख लेए यो तुसी आपण पता हिए उने सो च्याडी चे आया सीगे शिमला कॉन्फरेंस नाइंटीन फॉर्ती फोर ठीक है एनू वेवल प्लान भी आपका कहन्ने हा वेवल साव लेके आया सीगे सो एनू वेवल प्लान भी क्या जान्दा है second अपने को ले आन्दा हैगा एक पड़या सी आपा Crips Proposal Crips Proposal बैटा 1902 देवेच आया सी गा Stafford Crips लेके आया सी गे इनु So Crips Proposal जेड़ा है 1902 लिख लियो The last अपने को ले Cabinete Mission Plan शौर्ट चे लिखरी हम है क्योंकि इंडियन पॉलिटी चे आप बहुत जंगी तरह पढ़े आएगा ठीक है सो क्याबिनेट मिशन प्लान आया सीगा अपने को ले उनीस सो च्याड़ी देच ठीक है जी सो यह होया अपना सोखा जा सवाल ठीक है अगला सवाल देखी आपका हाँ जी मॉन्टेग्यू चैंस फोर्ड रिपोर्ट फॉर्म्ड ऑन दी बेसिज ओग ओं इन्ना चो केड़े चीज देखते अधारित है अंसर बनेगा बेटा एदा गवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट उन 1909 पड़ी है ना डिट्टो हो जी गल उन्नी सो उन्नी चैहेगी है बस कुछ चीजां दा फर्क है आपका बिसकस कर देखो ग्यार्मा सवाल सो ग्यार्मा सवाल है अपनू 1909 पारत सरकार एक्ट गवर्मेंट ओफ इंडिया एक्ट उन्नी सो उन्नी एदा पॉपुलर्ली दूसरा नाम की है एनू केहा जंदा है मॉन्टैग्यू शैंस फॉर्ड रिफॉर्म्स या फिर एक होर नाम है बिटा एद्रो चकलो मॉन्ट एद्रो चकलो फॉर्ड सो एनू आपका मॉन्ट फॉर्ड रिफॉर्म भी केंड ने है हुण तुसी बेसिकली एक दो गल्ला देखनी आने जडिया बहुत जरूरी नहीं दे वास्ते बिटा मॉन्ट फॉर्ड रिफॉर्म या फिर मॉन्टेग्यू चैम्स फॉर्ड रिफॉर्म जी मैं के हुण बेस आपका किता सी ओनू ता अपकानू हिलांदी लोड नी है अगर मैं तुसी पहला वाले कंसेट नू लगा के अंसर दे सकते हूँ वाइस राइ हमेशा पिछे आड़ा परसन होगा ता चैम्स फॉर्ड कोण होगा वाइस राइ अगर मैं पुछा कि Montague कोण होगा ता Montague होगा सेकरेटरी ओफ स्टेट ठीक है जी तो होण अंधी अपने कोल गल मॉन्ट फॉर्ड रिफॉर्म देविच की आया सी का बेटा एस देविच आया सी डाय आर्की डाय आर्की डाय दा मतलब हुंदा है डबल ते आर्क दा मतलब ह अंग्रेज सरकार ने डबल रूल दी निती जेडी है चलाई सी गी जी नूँ आपकी केन्या गवर्मेंट ऑफ इंडिया एक्ट नाइंटीन नाइटीन या फिर डबल रूल होण एस डबल रूल नूँ आपका सारे पार्तिया ने ना पसंद किता सी गा जीदे उते रिपोर अंग्रेज सी गेंगें पापस जाओ क्यों एक वी इंडियान ना इसी साड़े देश उत्ते उसी कोई कानून चला रहे हों सानू पसंद नहीं हैगा जीदे खहां चला बंदा तब इठालो ठीक है जी सो सर जॉन साइमन ने वे हेड सी गे ता करके नाम साइमन कमीशन पर आ सर जॉन साइमन दी अगवाई दे विच साइमन कमीशन होया ठीक है सो एगाले याद रखनी है सो जड़ी पहली राउंड टेबल कॉन्फरेंस होईगी फस्ट राउंड टेबल कॉन्फरेंस 1903 बेटा ओप क्यों होईगी ताकि साइमन दी रिपोर्ट नू डिसकस कीता जा सके फिक है जी साइमन दी रिपोर्ट डिसकस करन वास्टे होई सी इस सारे पोइंट इंपोर्टन है के फिक है क्लासरूम सेशन दे विचे दा पूरा फ्लो चार्ट अपबना दे हो ने है 1905 तक दा सफर जड़ा हैगा ओं कम्पलीट हो सकता है इस ते फिक है जी अगले सवाल ते अगला सवाल अपने कोड़े अगला सवाल है समीदा आंदे विच इंडिया नू किस तरीके ना डिफाइन किता होया है बहुत ही सिंपल सवाल है ते हजारा बारी पेपर चे सवाल पुछे है अपना समीदा कहनदा है कि इंडिया राज्यान दा संग है ठीक है यूनिया नॉफर स्टेट्स सो एदे विच आपा पहले आर्टिकल नू अपनी कहानी दे विच लेके आईए समीदा आंदे आर्टिकल नंबर वन जी तो ग्यारमा सवाल है कि बारमा है बारमा है मतलग पाँ बारमा सवाल दा देखी लिए कि ते गड़बड होचे लिए ठीक है जी तो बारमा सवाल है अपने कोले कि अपना आर्टिकल नंबर वन अनुछेद पहला of the Indian Constitution की कहनदा है की India that is भारत एक की होना चाहिदा है राज्यां दा संग होना चाहिदा है शैल बी the union of states ठीक है जी तो पारत नू union of state कैके define किता गया है ठीक है जी तो इसलेए राज्यां दा संग है अपना पारत ठीक है जी तो लिख लिए यह एनू union of states मत्तब राज्यां दा संग ठीक है तो एसे सामनल अंसर की बनेया बेटा अपना D option ठीक है तो union of states की बन गया जी D option ठीक है ट्राइ करो एवी बड़ा सोखा सवाल है अगर तुसी इंडियन पॉलिटी दी क्लास्ता बहुत चंगे तरीके ना लगाईया ने पुत्तर ता एस सवाल दा जवाब देना कोई ओखा काम नहीं है ठोड़ता नहीं है जी ठीक है डेमोक्रेसी लोकतंत्र लोकतंत्र शब्द भी पड़ा ऐसी थोनों क्लास्ते की कित्थे है चलो लोकतंत्र अपने को ले डेमोक्रेसी सिर्फ लिख्या ही प्रियांबल दे विच्च है अंसर आया किसे दा लखवीर डी ओप्शन नहीं है बिटा पार्ट वन चनी प्रियांबल चे लिख्या है ठीक है जी प्रियांबल दे विच्च आज तुसी नेट ते ना प्रियांबल पड़के देख्यों माड़ा जा ओथे तो अनू प्रियांबल दे विच्च शब्द मिलेगा democracy, republic एह हो जे शब्द मिलड़े ठीक है जी सो democracy जेड़ा लोक तंत्र है वो प्रियांबल चे लिख्या है फोर किते ता बेटा लिख्या ही ही ना पहले पार तो तो अपना सारा कुछ समीदा आंदे आर्टिकल उटिकल शुरू हो जाते हैं ठीक है जी सो डेमोक्रेसी शब्द जेडा है और प्रियम्बल इसनों अपना अधार मन के चलता है ठीक है जी सो डेमोक्रेसी आएगा मतलब प्रियम्बल आएगा ठीक है जी तो ए उप्षन अंसर बनूगा अपना ठीक है पार्ट बी ये थ्री वी नी बनूगा बिटा थ्री दे विच अपनू फंडामेंटल राइट्स दितते हैं फोर दे विच अपनू डारेक्टिव प्रिंसीपल्स ठीक है जी यानि के राज डेमोक्रेसी दे आदर्श जड़े हैं गया है मिलते हैं ठीक है जी चाल ना चल दें अगले सवाल ते फिर अगला सवाल अपने को लेज देखिए की सवाल है का अची विच वॉज डिस्क्राइब डॉक्टर बी आरंबेडकर एस दी हाट एंड सोल अप दी इंडियन चॉंस्टिटूशन डॉक्टर बी आरंबेडकर द्वारा समीदा अंदा दिल अत्मा किसनू दस्या गया है बहुती कॉमन पूश्शन बहुती सिंपल पूश्शन की लाओगा देखो सोचो गस्ट अंबर हुगाव hier दिल अत्मा आर्टिकल रहा ना आर्टिकल पड़ेया थैंडा क्लास चैरिकल नंबर बत्ति सिर्च लिख जर शी बनू गया है ताट्सर वेलकॉल शाईया जी सी बनेगा सो चौदमे क्वेशन देवेच दी ओप्शन अपना अंसर बनूगा आटिकल नंबर बत्ती फंडामेंटल राइट दा केस है विटा ता आटिकल नंबर बत्ती चे लिख्या होया है कि अगर सुप्रीम कोट कैंदी है कि अगर तो अड़ा छोटे तो छोटा फंडामेंटल राइट दा भी हनन हुंदा है ठीक है जी ता एहो जी सिचुएशन चे तुसी सिद्धा न्याय हासिल करन वास्ते सुप्रीम कोट आ सक देऊ अगर अपने फंडामेंटल राइट दा हनन हुंदा है ठीक है जी फंडामेंटल राइट नू कायम करन वास्ते आपा अपने फंडामेंटल राइट नू कायम करन वास्ते आप आर्टिकल नंबर बत्ती दा इस्तेमाल करके सिद्धा सुप्रीम कोट जा सक देऊं तो एस आर्टिकल नंबर बत्ती नू केहा गया है राइट टू कॉंस्किट्यूशनल रेमेडीज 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 क्यों दा बेटा उप्चार ठीक है स्तमीदानिक उप्चार यानि के आपा नू अपने समीदान तो अपने फंडामेंटल राइट दे हनन होए दा उप्चार लेंदा अधिकार है ठीक है जी सो राइट टू कॉंस्किट्यूशनल रेमेडीज की हो गया जी समीदानिक उप्चार ठीक है जी सो ए होया अपना कॉंस्टिट्यूशन नंबर चौदा चल देयां अगले सवाल पर अगला सवाल है अगला सवाल यह दा आइडिया ओफ कॉंस्टिट्यूशनल अस्वेली औफ इंडिया व्च्ट प्रपोजड बाई पहले वारी कॉंस्टिट्यूशन असेंबली दा आइडिया किन ना ने दित्ता सी का सी बिल्कुल साही है बिल्कुल साही जी बेटा जी सी आऊगा अंसर ठीक है क्योंकि MN रॉय जेड़े सी गे उन्नाने उन्नी सो चौंती दे विचे गल कहती सी के सेंबली बनाओ ते ओस असेंबली दे तहट की करो समीदा अंदी रच्छा करो ठीक है जी सो कॉंस्टीटुएंट असेंबली दा आईडिया देन वाले सी गे अपने को ले MN रॉय सो MN रॉय कॉंस्ट पार्टी दे मेंबर सी गे नादी पार्टी सी कॉंस्ट कॉंस्ट पार्टी सी एन नादी सो एस पार्टी दे है मेंबर सी गे तेन नाने उन्नी सो चौंती दे विच एक क्या दित्ता सी के कॉंस्टीटुएंट असेंबली होनी चाहिए दिखे खिक यह ड़न स्वांड़ पंद्रमा सवाल हो गया पड़ा चल दे अगले सवाल दे अगला सवाल है Suite न सवाल है विट्टा विच अब दि फॉल्वेंग फटीकल कॉंटिटी इस्केलर क्यूंटिटी इन ना चुब केडी कॉंटिटी इसकेलर कॉंटिटी है हैं जी, दूरी, distance, impulse, displacement आते, acceleration, distance हुनदा है विटा, दूरी, impulse, impulse की हुनदा समझा नहीं है, विस्थापन हुनदा है, displacement, जगा दा बदल जाना, एक जगा तो दुजी जगा शिफ्ट हो जाना, ते, acceleration हुनदा है प्रवेग, ठीक है जी, होन वेक्टर कॉंटिटी ते, physical quantity की हुनदी, आज दा discussion अपना उसते रहुगा, तो एक फिजिक्स है बेटा, ते, physics दे विच्च, मतलब, science दे विच्च, आप फिजीकल ते, वेक्टर कॉंटिटी ते, वेक्टर कॉंटिटी तो सोलमा question जेडा है, ओ है, फिजीकल ते, वेक्टर कॉंटिटी ते, देखो, केवल ते केवल, value matter करेगी, ठीक है, value matter करेगी, दिशा matter नहीं करेगी, दिशा matter नहीं करेगी, example, बिलको simple example नाल समझो, तुसी सवेरे जेडा है, डॉक्टर ने तो अन्नू किया है कि कांटा exercise करनी है, ठीक है, हुन तुसी ओ exercise करन वास्ते, अपने समणे वाले कर दे, समणे पार्क जाके गेडे कट दे हो, एमे नू गेडे कट रहे हो, या एमे नू गेडे कट रहे हो, ओदे नाल ता फर्क नहीं पएगा ना, ठीक है जी, एथे आप पंडित जीदी दिशामानी लेके आनिया, कि फलानी उत्तर दिशा दे वेच्च तुसी अगर exercise करोंगे, ता तो अधी कोई रोलाई है ठीक है जी, जी में के एस एर दा आपा एक्जामपल लेया, हुन दूज्जा एक्जामपल देखो, मानने लो जी तो अन्नू क्या जावे कि तुसी सेंटर आने, ठीक है जी, हुन एहो जी कंडिशन चे वेल्यू दे नाल नाल दिशा भी मेटर करूगी अगर मैं एक अले के दिन निया कि तुसी सेंटर आने, ठीक है तुसी समझ लो कि आपा फिजिकल क्वांटिटी दा इस्तिमाल करिये, ता आपा की करांगे, लिश्क मुष्क के तियार होगे, करे ओ करो, निकल ले जड़ी मर्ची दिशा जी, ठीक है, आना सी बठिंडा बस याली, ठीक है जी, सो दिशा पंगा प्याओगी न, होन अगर मान से पहुंच जोंगे ता बठिंडे दे इंस्टिट्यूड जगी में पढ़ोंगे तुसी, ठीक है, सिद्धी जी गल है, तब वेक्टर क्वांटिटी ओ क्वांटिटी हुंदी है, बेटा जी दे विच वेल वेचे केवल वेल्यू पता होनी चाहिदी है, मेगनिट्यूड नहीं, ठीक है, ओ कहन दे सी न, अपा करोना काल दे वेचे दो गज की दूरी ही रखनी है, होन एक इसे ने नी क्या कि दो गज दी दूरी नौर्थ दिशा ची मननी जाओगी, या साउथ ची मननी जाओगी, त आचा जेड़ी स्केलर क्वाउंटिटी हूंदी है, ओ ही फिजीकल हूंदी है, ठीक है जी, सो गंगादरी शक्ती मान है, एक अले याद रखनी है, कि ते अलग अलग साबिद गर दो इनन अनुज, ठीक है जी, सो फिजिकल क्वांटिटी एन ना दे विच्चो केडी हैगी अपने कोले जी अपनी वैल्यू ठीक है जी जेडी कली वैल्यू दसेगी दिशानी दसेगी अगर आप बाकी ओप्शन्स दे बारे गल करिये आदेखो इंपल्स इंपल्स की हुंदा है बहुत ही थोड़े समय वास्ते अचानक फॉर्स लगड़ी ते जदो भी आप पुत फॉर्स लगाने आप डिरेक्शन देखके लगाने थीक है मानलो जी एक दर कोई पत्थर पया है थीक है तुसी एनू खिसकाना है तब बेटा तुसी फॉर्स एदे वल्ली लगाओंगे न एता होगा नी न कि तुसी फॉर्स दिशाच लगा दोंगे उद्धर जाके आप हवाच दीर मारने शुरू करांगे ता हिल जूगा ता इसा नहीं हिल दोगा हने डिरेक्शन मेटर करूगी ठीक है होर्केड ऑप्शन सी देखो डिस्प्लेस्मेंट डिस्प्लेस्मेंट की हुंदी है हाँ डिस्प्लेस्मेंट सो डिस्प्लेस्मेंट मारा जा समझ लो एक कमेंट देवे चे डिस्टेंस ता पनू पता चाल गया जी दूरी डिस्प्लेस्मेंट की हो गया जी मतलब, पहला मैं तिन किलो मेटर सफर्ट ए ते तक फिर मैं चार किलो मेटर ते फिर मैं ओफिस पहुंची, होने शैर च्मै रही रही है गी या नहीं नहीं आ इंजी है मेरे कुलीग मैं नुबाई ğांस पुझ लें दे क्या मैठम दसो किनने िसो कि मैं आन्यों की रूट फोलो कर दे हूं ता मैं दस्याए वाला के अंदे मैडम तो अंदो साथ किलो मीटर पैज अंदा होगा तुसी काम करो एक शौट कट आंद है जेडा की पांच किलो मीटर दे विच्छे तो अड़ा सफर तै करतेगा ठीक है जी ता मतलब डिस्प्लेस् जेडा पर ट्रैवल करते हैं ठीक है जी तो आज आप डिस्प्लेस्मेंट दी बेटा सिर्फ एनी जी कहानी पढ़ांगे डिस्प्लेस्मेंट बहुत विस्थार दे विच्छ है बहुत ही ज्यादा जहें हो जाए दा नाम है विस्थार चफेल लिया हुए हाँ एता पाइथ कस करांगे चल दें अगले सवाल ते अपने कोड़े सोल में सवाल दा जवाब आ गया जी ए ऑप्शन डिस्टेंस अच्छा एक्सलरेशन की हुंदा है प्रवेग की हुंदा है किसे वी गतीदा समय दे अनुसार बार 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 बदल जाना जी में के आपा गड़ी चलाने हा गड़ी चलाने हाँ ता अपका की में चला रहे हा गड़ी जी बजार देव से गे तगड़ी भी तो पर निंचड़ने थीक है खाईव 직 देते हैं गया ता असी तो कट रखी है ता आप मूर रखे गया थीक है जी ता मतलब आपनो चलाना नहीं अंदा फिर ता बैल गाड़ी ले लो गड़ी रहन दो थीक है जी सो कैन दा मतलब की हैगा कि अलग अलग समेदे हिसाब अलग अलग अगर आप दूरियां तै करते हैं तो उसनों आप प्रवेग यानी के एक्सलरेशन कहने हैं सो इसे लिए अपनी गड़ियां दे विच न रेस नहीं हुंदी आपके दिन्या रेस ते पैर तर रेस ते पैर चड़ ओ एक्सलरेटर हुंदा है अगला सवाल है लाइट ट्रेवल्स पास्टेस न लाइट जेड़ी है यानि के प्रकाश रोश्णी सब तो तेज कित्थे चल लेगी चलो जी पाटिसिपेट करो ते अंसर दो बहुत सोखा सवाथ है नाइट्रोजन चे चलोगी हवा चे चलोगी वैक्यूम चे चलोगी या स्टील चेट देखो वैक्यूम की हुंदा है पहला था यह समझलो नाइट्रोजन था अनूँ पता है गया सुन्दी है ठीक है वैक्यूम की हुंदा है उते वेक्यूम ही वेक्यूम है अपने को ले ठीक है जी स्टील आपनों पता है कि एक सॉलिड अबजेक्ट है हवा जड़ी है हल्की फुलकी जी है ठीक है होने लाइट दी जड़ी स्पीड है गियो सब तो तेज पुछी गई है कादेच होगी ठीक है लखवीर ए ओप्शन न स्टील अपने आपचे एक माटीरियल है तो जेड़ा भी मैटर आ जांदा है ना तेन स्टेट करते सी ना मैटर दी सॉलिड लिक्वड गैस ठीक है जी चौथी ते पांच वी तुसी पड़ी होनी शाय तो अन्य स्कूल चाही होनी बहु साइंस्टी इन कंडनसेट थे प्ला वैक्यूम दे विच लाइट दी स्पीड सब तो तेज होनी है ते ओस तेजी नू आपा लिख लेन्नेया कियो तेजी किन्नी है थ्री इन्टू टैन रेस टू पावर एट मीटर पर सेकेंड ठीक है जी यानि के तिन इन्टू दस दी पावर आठ मीटर एक सेकंड दे विच तै कर लें दी अपनी किरण ये वैक्यूम दे विच है ठीक है जी तब मदलब आपा एक सेकंड चप पलक चप का आपनेया सिरफ एने एनना ट्रेवल भी कर ले जी डिस्वेंस ठीक है जी तो सोचो लाइट दी स्पीड किन्नी तेजा जी बिलकुल आंदा है हां जी आंजी अंँयाद रखो यह आऊगा पेपर चे जुरूरा नथा हर वार नथा ञांदा है ठीक है एक होर लगमा सवाल करा दिनी अदेनल सूरे दी जडी रोश्णी है ठीक है आपने सूरत चार्चा हैगे है सूरे दी जडी लाइट हैगी है और तर्ती तक पहुंच दी है अर्थ तक पहुंच दी है किन्ने समय देविच टाइम पुछ है अठ्ञ सेकंड वैसे Appreciate मतलब सरी 8 मिनटग में आठ्ञ मिनट गण आठ्ञ सेकंड यूद्ध है वैसे प्रॉपर एग्जक टुसी एठ एठ्ञ मिनट अगला सवाल है अपना देखो अगला सवाल की है if a body slides over a surface the force resisting the motion between them is called जेकर कोई body किसे मतलब किसे सताद उत्ते खिसकदा है ता उनना दे विचकार जड़ी गती दा विरोध करन वाली शक्ती हुं दिया जड़ी ये पूर सुन्दिया उननों की कहन जड़ी है ठीक है की कहन जड़ी है की दस्तिया तुसी a option.. friction यानि कर रगड़ाओ या बिलकुल रगड़ना बिलकुल सही है a option बनेगा ठीक है जग सवाल की है इए कहना चंदे है । अठारमा सवाल की है एक कहना चांद है कि दो सरफेसेज हैं दो बोडीज है इस तरीके ना आज एक दूज़े दे उत्यकी कर रही हैं ता एना नूँञ स्लाइड मतलब रोकण वाली जड़ी शम्ता होंदी है वो हुंदी है फ्रिक्षन बिटा फ्रिक्षन हमेशा रगणाव जड़ी शमता है हमेशा opposite कम करती है इन फैक्ट अगर आपका गल करिये नहीं तो अपनी दुनिया दे वेचे आपका frictionless कुछ कर भी नहीं सकते 100% frictionless surface किते भी नहीं बढ़ूगी ठीक है हुन frictionless उसी बना आखी में सकते हूं मान लो तो अड़ा फर्ष है तुसी फर्ष ने क्यो क्योंकि जी friction कम करती है direction तो opposite नहीं कोई बीचीज आ हो कोई वी का में फ्रिक्शन कर सक्ये फिर वी प्लस टो दे विच्च जदो numerical खरने लिए अपने आपने अथे ठीक है तब कोई भी चीज अगर फ्रिक्षन कर दी है ता एबसुलिूट जीरो तुसी कित्थे प्राप्त कर सकते हैं गयों अपनी दुनिया चे तापा किते भी नी बना सकते होड़े तुसी तेल पालो या साबून दा पाणी पालो तो करना शुरू हो जुगा यानि के तुसी friction कटांदी कोशिश कर सो जिन्नी ज्यादा तुसी सर्पेस नूँ पॉलिश करोंगे ओना ही ज्यादा जड़ी है ये friction जड़ी है ये कट दी चली जाएगी जिनना तुसी खुरद्रा फर्श रखोंगे या जिनना भी खुरद्र अब्जेक्ट होगी उसे दिना तो डिफ्रिक्शन वदूगी जी में लकडी लकडी दा काम कराने आपकरे और रंदा मार के सारा उपपर आला छिलका उतार दे ना बिचारे मिस्तरी लोग की ओ इससे लिए उतार दे है क्योंकि जिनना फ्रिक्शन आपका कटा आवांगे उनन फिरन वास्ते काम करन वास्ते कुछ भी चीज होल्ड करन वास्ते फ्रिक्शन जरूरी ठीक है जी चल दें आखरी दो सवाल ना दे उत्ते आज दे 18 tir, 19वां सवाल है, rustic is, rustic की है, rustic हुंदा जंग लगना, थीक है ने च grammar है जंग लगना की हुंदा है ये पुच्छी गया है है गा, सब्सक्राइब के लिए औक चीज कोई वी आइरन दी या लोहे दी चीज है वेटा यह जंग लग जान दिया जिनू आप पर रस्टिंग केदने ठीक है जी रस्टिंग होन वास्ते दो तिन चीज़ाना होना बहुत ज्यादा जरूरी है अपने कोड़े जी में के एक ता हवा एयर दे विच्छ होवे मॉइस्टर ठीक है ता हवा या पाणी कठा ले सकते हो तुसी के तीजी चीज जेडी जीदी आपनों अवशक्ता पैंदियों की हुंदी है हवा चैस्टा लेकिन अगर कोई आखो जाएरिया है जिते मतलब आपा कई वरी कर लेने है ना ओवाली रियक्शें दे विच ऑक्सीजन मतलब बाकी आपा बार कर दिने यह ओधर ठीक है ता ऑक्सीजन हो गया मॉइस्चर हो गया मतलब इन टोटल आपा कहा सकने है वादे विच नमी हुं दिया है एदे वास्ते जंग लगना बहुत जरूरी हुं दा है रस्टिंग अगर होनी है तो इन्ना चीजा करके ही होगी तो ओक्सीजन दे करके जड़ी रियक्शन हुं अपने लोहे दी चीज़ा नो पेंट कर देया पेंट देनाल की हुंदा है हवा पाणी ऑक्सीजन दा कॉंटेक्ट खतम हो जान्दा है उस चीज नाल ते जंग नहीं लगदा लेकिन अगर आप उस चीज नू जंग लगण वास्ते चड़ दांगे ता ओचीज रस्ट लग जंदी है ता उनुआ पकी कहने है को रोजन हो गया है ठीक है सो पेपर चे रस्ट आवे ता समझ लो चीज नू जंग लगगी है को रोजन आजए ता समझ लियो चीज खुर चुकी है जी बरबाद हो चुकी है एनना लोहा कंजोर हो गया है कि जड़ी का मोटी सारी रोड अनुआ तुसी नूँआ हाथ तो भी मोड़ोंगे ता मोड़ चे ठीक है जी तो एनना का बदलाव जिड़ा है आजगता है ठीक है जी तो अंसर आओगा एदा ओक्सीडेशन चल दें आखरी सवाल ते आज दे आज दे आखरी सवाल देखिये की है वाट इस ड्राइड आइ अच्छा भी बोले असी नाइट्रोजन नेंगे ए ऑप्शन आओगा सॉलिड कार्बन डायोकसाइड क्यों कैनने आपपा ओ समझ लेन्या देखो जेडी अपनी कार्बन डायोकसाइड हुंदी आपनू पता है न बेटा ये गैस है लेकिन अगर इस गैस नो आपा सॉलिड इस ते अपने आज़दे सवाल इन आदा तुसी पतलब चंगी तरह रिवीजन करना हैगा ते फेर आपा मिलांगे अपने अगली क्लास दे विच अगले सब लांदे नाद ठीके जी तिल देन, have a nice day, take care guys, bye-bye.